Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको एक MICROCAP COMPANY बताऊंगा, केमिकल सेक्टर की बिगेस्ट मल्टीबैगर स्टॉक बताऊंगा। ये कंपनी आप लोग को DEEPAK NITRITE के जैसा RETURN बना के दे सकता है। हर साल इस कंपनी में आपका पैसा आराम से डबल होगा और केमिकल सेक्टर की कंपनी में तेजी रही, मिड कैप और स्मॉल कैप की कंपनी में तेजी रही तो ये कंपनी साल में 400, 500, 600% का RETURN बना के दे सकता है। तो आप लोग इस कंपनी पैसा लगाइएगा। 1000 करोड़ से कम का मार्केट कैप है। आगे चल के इस कंपनी का मार्केट कैप 1000 करोड़ का भी होगा, 2000 करोड़ का भी होगा, 5000 करोड़ का भी होगा, 10,000 करोड़ का भी होगा। और छोटी कंपनी में छोटा ही इन्वेस्टमेंट किया जाता है। तो आप लोग इस कंपनी में भूल कर भी बड़ा पैसा मत लगाइएगा। ये कंपनी आपको खुद ही RETURN बना के देगा। 90% जो माइक्रो की कंपनी होती है उसमें रिटेल इन्वेस्टर का पैसा डूब जाता है, इसलिए आप लोग इस कंपनी में बड़ा पैसा भूल कर ही मत लगाइएगा। दस पंद्रह हजार रुपया, पच्चीस हजार रुपया लगा के छोड़ दीजिएगा। कंपनी अगर अच्छे रिजल्ट पेश करेंगी तो आपको RETURN मिल जाएगा। आपको अगर बड़ा पैसा लगाना है तो BERGER PAINT में आप लोग दिल खोल के पैसा लगाओ, हैप्पीएस्ट माइंड में आप लोग दिल खोल के पैसा लगाओ, RELAXO FOOTWERE में आप लोग दिल खोल के पैसा लगाओ, कोफोर्ज में आप लोग दिल खोल के पैसा लगाओ, BAJAJ FINANCE में आप लोग दिल खोल के पैसा लगाओ। इन सब कंपनियों में आप लोग मंथली एसआईपी भी कर सकते हो। और ये बुल मार्केट है, बहुत बड़ा बुल मार्केट है। और मैं आज से नहीं बोल रहा हूं, 12-13 महीने से बोल रहा हूं कि ये बुल मार्केट है और ये जो बुल मार्केट है वो डेढ़ सालों तक चलेगा। मेरा 10,800 का टारगेट, 13,000 का टारगेट, 15,000 का टारगेट अचीव हो चुका है। 16,000 का भी टारगेट अचीव होगा और 2021 खत्म होते होते निफ्टी 20-21 हजार का हो जाएगा। बैंक निफ्टी एक से डेढ़ सालों में 45,000 का हो जाएगा, जो कि कोई बहुत बड़ा टारगेट नहीं है। पिछले हफ्ते ही मैं बोला था कि बैंक निफ्टी में 10,000 पॉइंट की तेजी हो सकती है। उस समय से बैंक निफ्टी 3,000 पॉइंट चल भी चुका है। तो आप लोग बैंकिंग सेक्टर की कंपनी पैसा लगाइए, एनबीएफसी कंपनी पैसा लगाइए, ऑटो सेक्टर की कंपनी पैसा लगाइए। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं कि मार्केट क्यों चल रहा है, मैं तो अपना पूरा पोर्टफोलियो ही बेच दिया हूं, अब मैं क्या करूं। तो भैया आपको पोर्टफोलियो बेचने के लिए कौन बोला था? मैंने तो कभी नहीं बोला है कि बुल मार्केट खत्म हो गया है। मैं तो हर वीडियो बोल रहा हूं कि आप लोग एक्युमुलेशन कीजिए, नहीं तो फिर से पछताओगे। 12-13 महीने पहले भी आप लोग कोविड कोविड चिल्ला रहे थे, मंदी मंदी चिल्ला रहे थे, और एक महीने पहले भी आप लोग यही कर रहे थे। हम अपने हर वीडियो में बोल रहे हैं कि आप लोग पैसा लगाइए, एक्युमुलेशन करते रहिए। निफ्टी में बड़ा बड़ा टारगेट भी दे रहा हूं और लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगाते हो भाई तो डर किस बात का। मार्केट गिरेगा फिर से रिकवर हो जाएगा। 12-13 महीने पहले भी मार्केट गिरा था, क्या मार्केट रिकवर नहीं हुआ? सबसे पहले मैं इसका ईयर टू रिजल्ट देख लेता हूं और आप लोग भी किसी भी कंपनी में पोजीशन बनाने से पहले एक और उसका फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में पता कीजिए, कंपनी के धंधे के बारे में पता कीजिए। अगर भाई उस कंपनी का धंधा अच्छा है, बिजनेस मॉडल बढ़िया है, उनकी प्रोडक्ट अच्छी है, उनकी सर्विसेज अच्छी है, तभी जाके वो कंपनी लगातार अच्छे रिजल्ट पेश करेंगी और इसी टाइप की कंपनी में आपको कंपाउंडिंग का फायदा मिलेगा और आप लोग वैसी कंपनी में पैसा लगाएं जिसमें आप लोग को कंपाउंडिंग का फायदा मिले, तभी जाके आपका बड़ा पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। तो देखो नेट सेल टर्नओवर मार्च 17 में था वो एक सौ पंचानवे पॉइंट ट्वेंटी एट था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 359.44 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका नेट सेल टर्नओवर है ईयर टू ईयर वाइज एक सौ पंचानवे से 359 हो चुका है। टोटल इनकम देख लो, टोटल इनकम भी इसका शानदार है ईयर टू ईयर वाइज। मार्च 17 में जो टोटल इनकम था वो एक सौ अंठानवे पॉइंट फोर जीरो था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 369.52 हो चुका है। तो भैया मुझे इसका net sale total income year to year बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं, आप खुद भी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इसका शानदार है ईयर टू ईयर वाइज। मार्च 17 में जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो 21.58 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 49 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट है ईयर टू ईयर वाइज 21 से 49 हो चुका है। एबिटा देख लो, एबिटा भी इसका शानदार है ईयर टू ईयर वाइज। मार्च 17 में जो एबिटा था वो 24.70 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 59.09 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका एबिटा है, 24 से 59 हो चुका है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। तो भैया मुझे इसका operating profit EBITDA year to year बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है। इस टाइप के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस वाली कंपनी में अगर आप पैसा लगाते हो भाई तो आपका पैसा हर साल डबल हो सकता है। तो आप लोग इस कंपनी पैसा लगाइएगा वेल्थ क्रिएशन के लिए, और आप लोग जो भी पैसा लगाइएगा वो लॉन्ग टर्म के लगाइएगा। अभी MICROCAP COMPANY है, आगे चल के लार्ज कैप कंपनी भी बनेगी। प्रॉफिट एंड लॉस फॉर देख लो, profit and loss for year भी इसका शानदार है ईयर टू ईयर वाइज। मार्च 17 में जो profit and loss for year था वो 3.67 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 21.48 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका profit and loss for year है ईयर टू ईयर वाइज 3 से 21 हो चुका है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहे, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। रिपोर्टेड पैट देख लो, रिपोर्टेड पैट भी इसका शानदार है ईयर टू ईयर वाइज। मार्च 17 में जो पैट था वो 3.67 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 21.48 हो चुका है। तो भैया ये भी शानदार है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है। एनुअल ईपीएस देख लो, एनुअल ईपीएस भी इसका शानदार है ईयर टू ईयर वाइज। मार्च 17 में जो एनुअल ईपीएस था वो 0.37 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 19.71 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका एनुअल ईपीएस है, 0.37 से 19.71 हो चुका है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। तो आप लोग इस कंपनी पैसा लगाइए, ये ग्रोइंग कंपनी है, बहुत बड़ा मल्टी स्टॉक बन सकता है, बन सकता नहीं है भाई, बनेगा ही। तो भी इस कंपनी का नाम है यसो इंडस्ट्री। ये केमिकल सेक्टर कंपनी है। ये कंपनी आप लोग को DEEPAK NITRITE के जैसा रिटर्न बना के दे सकता है, एल्कल माइंस के जैसा रिटर्न बना के दे सकता है, ATUL LTD के जैसा रिटर्न बना के दे सकता है। अभी तो बहुत छोटी कंपनी है, मात्र 500 करोड़ का ही मार्केट कैप है। आगे चल के इस कंपनी का मार्केट कैप 1000 करोड़ का भी होगा, 2000 करोड़ का भी होगा, 5000 करोड़ का भी होगा, 10000 करोड़ का भी होगा। और आप लोग को पता होगा ही कि केमिकल सेक्टर में बहुत ही तेजी से रिटर्न मिलता है। और ऐसा नहीं है कि केमिकल सेक्टर कंपनी में सिर्फ अभी रिटर्न मिल रहा है, सालों से ये सब कंपनी रिटर्न बना के देते आ रही है। और आप लोग को पता होगा ही मेरे पोर्टफोलियो में भारत रसायन का शेयर है, अतुल बिनाती, ये सब कंपनी का शेयर मैं बहुत पहले खरीदा था। तो आप लोग केमिकल सेक्टर कंपनी में पैसा लगाइए और आप लोग जो भी पैसा लगाइए केमिकल सेक्टर कंपनी में वो लॉन्ग टर्म के लगाइए। खरीद के भूलोगे तभी जाके पैसा बनेगा। डेली बाय और सेल करोगे तो कभी भी बड़ा पैसा बना ही नहीं पाओगे। आपके पोर्टफोलियो में यसो इंडस्ट्री का शेयर पहले से है तो भैया बेचना मत, रखे रहना। यसो इंडस्ट्री का प्राइस पांच दस हजार रुपया भी हो सकता है अगर ये कंपनी इसी तरह से रिजल्ट पेश करते रही तो। अभी MICROCAP COMPANY है, आगे चल के मिड कैप कंपनी बनेगी, लार्ज कैप कंपनी बनेगी और ये सब भैया रातों रातों नहीं होगा। यसो इंडस्ट्री पे मैं पहले भी कई बार वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग को मैं वीडियो भी दिखाना चाहूंगा। तो ये वीडियो मैं 24 जनवरी 2021 को बनाया था, किस प्राइस से बनाया था आप लोग को मैं वीडियो प्ले करके भी दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो एक सौ सतासी रुपए के प्राइस से बनाया था 24 जनवरी 2021 को। और ये कंपनी से बीएसई पे लिस्टेड है। और अभी इस कंपनी का क्या प्राइस चल रहा है वो भी मैं दिखाना चाहूंगा। तो अभी इस कंपनी का प्राइस जो चल रहा है वो चार सौ बहत्तर रुपया और लाइफ टाइम हाई है चार सौ अस्सी रुपया। और मार्केट कैप भी देख लो भाई, 517 करोड़ का मार्केट कैप है। और जब मैं बताया था तो बहुत छोटी कंपनी थी, कई लोग कमेंट भी करते थे कि ये स्टॉक चलेगा ही नहीं। तो आप लोग यसो इंडस्ट्री में पैसा लगाइए, दस पंद्रह हजार रुपए लगा के छोड़ दीजिए, ये कंपनी आप लोग को DEEPAK NITRITE के जैसा रिटर्न बना के देगा।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी पोर्टफोलियो क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा पोर्टफोलियो बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
जब मैं फर्स्ट टाइम यसो इंडस्ट्री वीडियो बनाया था तो काफी लोग कमेंट करते थे कि ये स्टॉक तो मिल ही नहीं रहा है, आप फर्जी बता रहे हो। तो भैया इतनी छोटी कंपनी है, कई सारे ब्रोकर तो इस कंपनी को खरीदने भी नहीं देंगे। इसी तरह जब मैं ब्लैक रॉक वीडियो बना रहा था तो काफी लोग कमेंट करते थे कि स्टॉक तो मिल ही नहीं रहा है, किसी वेबसाइट पे दिख ही नहीं रहा है, आप कहां से बता रहे हो। तो भैया जब कोई छोटी कंपनी रहती है तो किसी को पता ही नहीं रहता है CHEMCRUX के बारे में बता रहा था तो आप लोग यही कमेंट कर रहे थे कि स्टॉक मिल ही नहीं रहा है, कहाँ से खरीदूं, कहाँ से खरीदूं। तो भैया ये सब छोटी छोटी कंपनी है जो आप लोग को कोई बताएगा भी नहीं, और हम तो आप लोग को पहले बताते हैं, चलने के बाद तो आपको सबको ही बताएंगे, और खास करके टीवी वाले वो तो चलने के बाद ही बताते हैं। DEEPAK NITRITE जब हजार रुपया का हो गया, अठारह सौ रुपया का हो गया, तो टीवी वाले बताना स्टार्ट कर दिए। तो भैया आपको पहले कोई नहीं बताएगा, सब कोई चलने के बाद ही बताएगा। और हम जब आप लोग को पहले बताते हैं तो कई लोग उल्टा सीधा कमेंट भी करते हैं कि पैसा डूब जाएगा, पैसा डूब जाएगा, कंपनी का तो कोई अता पता ही नहीं है। ADF फूड के बारे में भी आप लोग यही बोल रहे थे कि 90 साल पुरानी कंपनी है, फिर भी अभी तक छोटी कंपनी क्यों है। अब हजार रुपया के ADF फूड हो गया तो ADF फूड सबको अच्छा लगने लगेगा। तो भैया जब कोई छोटी कंपनी रहती है तो पहले आप लोग दस पंद्रह हजार रुपया लगा के छोड़ दो, चला तो चला, नहीं तो ठीक है। और आप लोग को ये भी पता है कि हम जो स्टॉक बताते हैं भाई वो चलता ही है, चाहे वो इंडिया मार्ट हो, Dixon Technology हो, एप्पल इंडिया हो, या फिर ब्लैक रोज, ChemCRUX, ADF फूड। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि आप खुद तो खरीदते नहीं हो, बस वीडियो बना के बताते रहते हो, कभी खुद भी पैसा लगाया करो। तो भैया मैं खरीदता हूँ, आप लोग को मैं दिखाना भी चाहूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हो यशो इंडस्ट्री का मैं 25 शेयर खरीदा हूँ और बैंक निफ्टी का मेरे पास एक लॉट है, इसमें मुझे एक लाख रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। और BAJAJ FINANCE में मुझे तीन हजार तीन सौ नौ रुपए का लॉस हो रहा है। तो भैया मैं इन्वेस्टमेंट भी करता हूं और ट्रेडिंग भी करता हूं। Demat अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो लिंक आप लोग को वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ZERODHA और UPSTOCK का। UPSTOCK में Demat अकाउंट ओपन करना बिल्कुल ही फ्री है, कोई भी चार्जेस आपको नहीं लगेंगे। जो भी लोग मेरे लिंक से Demat अकाउंट ओपन कराएंगे उनको इंटरडे टिप्स फ्री में दिया जाएगा। अगर फिर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल नहीं पाएगा। आप लोग क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएं तभी जाके आपका पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। धन्यवाद।